What's up everyone, this is Kanishk. So जब बात two in one convertible laptops की आती है जिसको आप टैब की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, ये वैसे डिज़र्व तो बहुत ज़्यादा सक्सेस करते हैं पर अभी तक उतना सक्सेसफुल हो नहीं पाए। इसका रीज़न मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि इनका हायर प्राइस सेगमेंट और बैलेंस्ड स्पेसिफिकेशन नहीं होना। मतलब है कि अगर आप 75,000 या 65,000 मान लीजिए, अगर आप 65,000 रुपीज़ में एक टू इन वन लैपटॉप लेने जाते हैं तो उसी प्राइस रेंज में अगर आप एक नॉन टू इन वन में देखते हैं एक नॉर्मल लैपटॉप ट्रेडिशनल में, तो फिर आपको काफ़ी बेटर स्पेसिफिकेशंस मिल जाता है। अगर किसी में टू इन वन में कोर आई थ्री होगा तो उसी रेंज में आपको कोर आई फाइव मिल जाएगा दूसरे लैपटॉप में, ऑलमोस्ट वन डबल रैम मिल जाएगा आपको। तो इस वजह से लोग टू इन वन कम लेके नॉर्मल लैपटॉप्स ले लेते हैं। ये एक गैप को फिल करने की कोशिश अब नई कंपनीज कर रही है, वैसी ही कोशिश लेनोवो ने की है। आज मैं इसका review करने जा रहा हूँ। इसका नाम है Lenovo Flex 5i। अब flex 5i के काफ़ी सारे रिव्यूज़ ऑलरेडी इंटरनेट पे हैं। ये वाला Intel 11th gen Core i5 11th gen processor के साथ आता है, जिसमें आपको आयरिक्स Irish Irish S X E graphics मिलती है। बहुत ज़्यादा टंग ट्विस्टर है। तो इसमें आपको आयरिश एक्स ई ग्राफिक्स मिलती हैं। आयरिश ग्राफिक्स वही सीरीज़ है जो इंटेल एप्पल के मैकबुक्स में अभी तक देते आ रही थी। तो मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा, आज इसका डिटेल review बताऊंगा, आपको बताऊंगा कि 65,000 रुपीज़ में आपको ये लैपटॉप लेना चाहिए नहीं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बताइए कि आपको ये लैपटॉप कैसा लगा। अगर आप वर्क फ्रॉम होम वगैरह कर रहे हैं तो ये काफ़ी यूज़फुल मशीन हो सकती है आपके लिए। ये वीडियो कैसा लगा ये भी मुझे बताइए। कुछ भी कमेंट कीजिए, अपनी ज़िंदगी के बारे में कमेंट कीजिए, करते रहिए पर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आगे बढ़ते हुए वीडियो के साथ let's do this. As always review start करते हैं बिल्ड क्वालिटी और Design की बात करते हुए। लैपटॉप का एस्थेटिक्स काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, बहुत कॉम्पैक्ट है 14 इंच लैपटॉप के हिसाब से। स्क्रीन पे भी बेजल्स कम है तो उन्होंने ज़्यादा स्पेस यूज़ नहीं किया है। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। जो फ्रंट पैनल है ये वाला, ये भी एल्यूमिनियम से बनाया है। जो Keyboard वाला ये पूरा सेक्शन है ये भी एल्यूमिनियम से बनाया है। नीचे का जो बेस पैनल है वो प्लास्टिक से बना है। कॉस्ट कटिंग हो या फिर बेटर हीट के लिए उन्होंने बनाया हो, एल्यूमिनियम थोड़ा ज़्यादा हीट होता है, नहीं होना चाहिए। इनफैक्ट मेरे लैपटॉप का बेस एल्यूमिनियम का है, लेनोवो का ही लैपटॉप है, लेकिन थोड़ा ज़्यादा हीट होता है। उस लैपटॉप की review मैं यहाँ ऊपर कार्ड पे कहीं दे दूंगा, आप चेक कर सकते हैं। वो भी एक अच्छा लैपटॉप है। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है मुझे काफ़ी सही लगी। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैं आपको बताऊंगा, स्पीकर्स उन्होंने बॉटम फायरिंग नहीं देके टॉप फायरिंग दी है, जो कि एक अच्छी बात है। उसके बाद जो ओवरऑल मटेरियल उन्होंने यूज़ किया है वो काफ़ी अच्छा है। खैर, जब टू इन वन लैपटॉप्स की बात आती है तो इन सब से ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो है उसका हिंज। जब भी हम इसको ऐसे कन्वर्ट करके यूज़ करते हैं टिल्ट मोड में या फिर टैबलेट मोड में ऐसे, तो फिर ये हिंज बहुत ज़्यादा रोटेट होता है, जिसकी वजह से कुछ टाइम के बाद हिंज की क्वालिटी डिग्रेड होनी शुरू हो जाती है। अभी मुझे ये देख के लग रहा है कि हिंज में काफ़ी अच्छा रेसिस्टेंस है, लेनोवो ने बहुत अच्छी क्वालिटी का हिंज यूज़ किया है, तो मुझे लगता है कि लॉन्ग रन में ये हिंज काफ़ी अच्छा Performance देगा।
अभी क्योंकि थोड़ा सा हार्ड है इसको पीछे की तरफ टर्न करना, 360 रोटेट करना, तो लॉन्ग रन में ये एक अच्छी बात हो सकती है। तो हिंज की क्वालिटी मेरे तरफ से huge thumbs up to Lenovo. इसके अलावा ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। हमारे पास जो मशीन है ये डार्क ग्रे कलर में है, जो काफ़ी अच्छी लग रही थी। ब्रांडिंग की बात करूँ तो लेनोवो की ब्रांडिंग मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। बहुत मिनिमलिस्टिक अप्रोच लेनोवो लेती है ब्रांडिंग के मामले में। आ, आपको टॉप लिड में साइड में एक मेटल की स्ट्रिप पे लेनोवो लिखा मिलेगा और नीचे Keyboard आपके Trackpad के साइड में एक छोटे से स्ट्रिप पे मिलेगा। बस बहुत मिनिमल और बहुत अच्छा लुक देता है ये लैपटॉप को। वेट इज़ अराउंड 1.65 kgs, काफ़ी लाइट वेट है अपने साइज़ और अपने प्राइस के अकॉर्डिंग। ऑब्वियसली एक टू इन वन लैपटॉप है तो थोड़ा सा ज़्यादा वेट होता है और वेट डिस्ट्रीब्यूशन उतना इवन नहीं होता है जितना आपको नॉर्मल लैपटॉप से मिलेगा, but for a two in one laptop काफ़ी सही है। अगर Ports की बात करूँ तो आपको लेफ्ट साइड में एक H D M I port मिलता है, एक U S B type C port मिलता है जिसको आप चार्जिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, एक ट्रेडिशनल चार्जिंग पोर्ट मिलता है और एक हेडफोन और माइक जैक का कॉम्बो मिलता है। राइट में आपको दो U S B gen 3.1 ports मिलते हैं, टाइप ए वाले, टाइप सी नहीं। और उसके साथ साथ आपको एक पावर बटन मिलता है और एक एस डी कार्ड रीडर मिलता है। अच्छी बात यह है कि बहुत कम लैपटॉप्स बच गए हैं जिसमें एस डी कार्ड रीडर आ रहा है, तो लेनोवो ने उसको ऐड करके एक अच्छा काम किया है। नेक्स्ट बात करते हैं Display की। आपको एक 14 इंचेस का 1080p I P S touch screen panel मिलता है। टच स्क्रीन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी मुझे, आप बिल्कुल आराम से टच करके कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 10 पॉइंट मल्टी टच सिस्टम इसमें लेनोवो ने दिया है और विंडोज़ के साथ काफ़ी अच्छा इंटीग्रेट भी हो जाता है। तुरंत आप मूव करेंगे 360 में तो तुरंत टैबलेट मोड में चला जाएगा, ऑटो रोटेशन ऑफ या ऑन हो जाएगा जिस हिसाब से आप सेट किए रहेंगे, तो उन सब में कोई दिक्कत नहीं है। थ्री वेज नैनो बेजल है और नीचे, वो नीचे के साइड में भी बेजल काफ़ी कम है। आपको एक स्टाइलस भी इसके साथ मिलता है जिसमें एक सिंगल ट्रिपल ए Battery मिलती है। स्टाइलस की भी क्वालिटी अच्छी है, दिखने में भी स्मार्ट लगता है। बस एक ही पॉइंट मुझे लगा कि उसको मैग्नेटिकली कहीं ऐसे स्टिक करने के लिए कोई ऑप्शन नहीं दिया है जैसे एप्पल वगैरह में होता है। अगर वैसा होता तो आपको अलग से उसको कैरी करने की ज़रूरत नहीं होती, आप लैपटॉप के साथ ही उसको स्टिक करके ले जा सकते थे। इसके अलावा जो नॉर्मल डे टू डे आपका यूज़ है Display का, कंटेंट कंजम्पशन, यूट्यूब है, नेटफ्लिक्स है, मूवीज़ वगैरह देखना है, उसमें आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगी। व्यूइंग एंगल्स अच्छे हैं, कलर प्रोडक्शन ठीक ठाक है। अगर आपको, अगर आपको अगर आपको ये लैपटॉप कंटेंट क्रिएशन के लिए लेना है तो फिर मैं उतना ज़्यादा इस Display को रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि R G B sixty five percent के आसपास की ही है। तो फिर video you know colour grading वगैरह के लिए या फिर फोटोशॉप में अगर आपको कलर एडिटिंग करनी है तो उसके लिए उतना अप्रोप्रिएट नहीं होगा। बाकी डे टू डे लाइफ में बहुत अच्छा Display है, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट अब बात करते हैं Performance की। फाइनली तो आपको लैपटॉप में Core i5 11th gen का इंटेल प्रोसेसर मिलता है, एट जी बी की D D R four RAM मिलती है और ग्राफिक्स के साइड में इंटेल का नया आयरिश XE graphics मिलता है, इंटीग्रेटेड, अलग से नहीं। XE graphics के बारे में इंटेल ने अभी अभी लॉन्च किया और बहुत सारे क्लेम्स किए कि बहुत अच्छा, ज़्यादा अच्छा है। पिछले वाले इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स जो होते थे यू एच डी, उससे ऑलमोस्ट डबल Performance देता है इन टर्म्स ऑफ गेमिंग। मैंने अब ये चीज़ों को आप बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं कर सकते, जो इंटेल, मैं बहुत ज़्यादा गेम्स भी नहीं खेलता हूँ तो मैं आपको एग्जैक्टली नहीं बता पाऊँगा कि कितना डिफरेंस आता है। बट ओवरऑल जो मैंने यूज़ किया, एक चीज़ तो है कि एफिशिएंसी इंप्रूव हुई है, Battery लाइफ बेटर है, ये ग्राफिक कम पावर यूज़ करता है अपने डे टू डे टास्क को परफॉर्म करने के लिए। और इंटेल ये क्लेम कर रही है कि up to 40 to 50% better gaming performance आपको मिलता है आयरिस XE में जो इंटीग्रेटेड है। अगर मैं बोलूँ ठीक है कंपनी क्लेम है एग्जैक्टली 50% नहीं भी मिले, अगर 25 टू 30% भी बेटर ग्राफिक Performance आपको मिल रही है तो इस प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। और उसको आप 11th जेन के साथ अगर क्लब कर देंगे एट जी बी रैम के साथ तो फिर बहुत अच्छी बात हो जाती है। डे टू डे Performance में कोई दिक्कत नहीं है, आप जितने चाहे क्रोम्स के टैब यूज़ कीजिए, ऑफिस यूज़ कीजिए, अपना ऑफिशियल टास्क कीजिए, साइड में आप मूवीज़ वूवीज़ डाउनलोड होने के लिए लगाइए, जो आपका नॉर्मल टास्क है जो आप एक लैपटॉप पे करते हैं, अगर आप ऑफिस के लिए यूज़ कर रहे हैं या फिर आप कॉलेज के लिए यूज़ कर रहे हैं तो उस समय आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगी। दिक्कत कहाँ होगी अगर आप इसको अगेन कॉन्टेंट क्रिएशन के लिए ले रहे हैं, फोर के में आप वीडियो एडिटिंग बहुत ज़्यादा अच्छे से नहीं कर पाइएगा, हाई एंड सॉफ्टवेयर जैसे डाविंची रिजॉल्व है या फिर प्रीमियर प्रो है तो वो सबको फाइनल रेंडरिंग करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगाएगा। बट उसके अलावा जो डे टू डे टास्क है, माइनर वीडियो एडिटिंग हो गई छोटे सॉफ्टवेयर्स पे या फिर लाइट गेमिंग है, तो उन सब में आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं मिलेगी। नेक्स्ट बात करते हैं Keyboard और Trackpad की। अब ये एक ऐसा डिपार्टमेंट है, Trackpad नहीं Keyboard, जहाँ लेनोवो हर अपने लैपटॉप में एक्सेल करती है कंपटीशन से। यहाँ भी वही चीज़ है, being a two in one laptop keyboard कमाल का है। की ट्रैवल बहुत ज़्यादा डेप्थ नहीं है क्योंकि लैपटॉप पतला है, बट स्टिल अपने एस्थेटिक्स के हिसाब से बहुत अच्छा Keyboard है, वेल Built है, फीडबैक बहुत ज़्यादा अच्छा है। और Trackpad भी मुझे अच्छा लगा, साइज़ बहुत डिसेंट है Trackpad का, इनफैक्ट थोड़ा बड़ा ही मैं बोलूँगा लैपटॉप का जो साइज़ है उसके अकॉर्डिंग। ग्लास नहीं है, इस प्राइस रेंज में आपको कोई भी ग्लास Trackpad नहीं देगा, लेकिन बीइंग अ प्लास्टिक कोटेड काफ़ी स्मूथ है और विंडोज़ हेलो के सारे, सॉरी विंडोज़ के सारे ग्रेशर्स को सपोर्ट भी करता है। तो ओवरऑल Keyboard और Trackpad डिपार्टमेंट काफ़ी अच्छा हैंडल किया है लेनोवो ने। नेक्स्ट अब बात करते हैं लैपटॉप के सबसे बेस्ट पार्ट की, जो है इसका battery. Being a two in one laptop, company claim कर रही है कि 10 घंटे का Battery बैकअप आपको मिलता है। मैंने रियल वर्ल्ड यूजेस में टेस्ट किया और तकरीबन 8 से 9 घंटे का Battery बैकअप मिल जाता है, जो कि एक दिन के लिए काफ़ी है और बहुत ही कमाल का है। टू इन वन लैपटॉप्स में इतनी अच्छी Battery बैकअप देखने को नहीं मिलती है, टू इन वन में क्या नॉर्मल लैपटॉप्स में देखने को नहीं मिलती है। तो यहाँ पे लेनोवो ने बहुत अच्छा काम किया है। इसके अलावा थर्मल Performance भी ठीक है, बहुत ज़्यादा हीटिंग इश्यूज नहीं है। आगे जहाँ पे वेंट से एयर रिलीज होता है वहाँ पे थोड़ा सा हीट हो जाता है, बाकी Keyboard और Trackpad एरिया में बेरेबल हीट है। क्योंकि एक एल्यूमिनियम Built है तो ऑब्वियसली प्लास्टिक वाले लैपटॉप से थोड़ा ज़्यादा हीट होता है, बट बेरेबल है, उसमें कोई इशू नहीं है। कुछ और बोनस पॉइंट्स के बारे में आपको बताऊं तो वाईफाई 6 का सपोर्ट है, ब्लूटूथ 5.0 आपको मिलता है, तो वायरलेस Performance भी ठीक है। इसके अलावा आपको स्क्रीन के ऊपर की साइड में एक 720p का कैमरा मिलता है। कैमरा की क्वालिटी बहुत एवरेज है। अगर आपको लाइव स्ट्रीमिंग वगैरह करनी है तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप अलग से एक वेबकैम ले लीजिए।
दो टॉप फायरिंग स्पीकर्स जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि मिलते हैं। स्पीकर्स का साउंड डिसेंट है, डॉल्बी ऑडियो सपोर्टेड स्पीकर्स हैं। For a laptop decent sound है। मैं आपको एक सैंपल भी सुना के दिखा दूंगा अभी।
With this devotion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me.
इसके अलावा Lenovo ने एक और अच्छी चीज़ ऐड कर दी है, वो इसका फिंगरप्रिंट रीडर। बहुत फास्ट है और बहुत ईजी टू एक्सेस है। थोड़ा सा साइज़ भी ठीक है, बहुत ज़्यादा छोटा नहीं है पुराने फिंगरप्रिंट रीडर की तरह। तो ये था लैपटॉप, काफ़ी अच्छा, काफ़ी वेल थॉट और वेल Built मशीन है। जैसा कि मैं हमेशा बोल रहा हूँ, Lenovo आजकल जो लैपटॉप्स Design कर रही है स्पेशली 50,000 के ऊपर के, उसमें हर चीज़ मतलब सारे बॉक्सेस को वो लोग टिक कर रहे हैं। बहुत एक बैलेंस्ड मशीन वो लोग बना रहे हैं। Battery बैकअप पे भी ध्यान देते हैं, Keyboard अच्छी देते हैं, Trackpad अच्छी देते हैं, Built अच्छी देते हैं, Display भी काम लायक देते हैं। तो ये सारी चीज़ों का ध्यान रखते हुए एक लैपटॉप वो लोग Design कर रहे हैं। तो काफ़ी मैं बोलूँगा एक अच्छी स्ट्रैटेजी है एक कंपनी के लिए। खैर, आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपको ये लैपटॉप कैसा लगा, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को लाइक कर दीजिए और मुझे आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, उसका हैंडल मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Take care.